नमस्ते दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल, क्रिप्टो माइंडर्स जैसा मैंने आपको अपनी लाश्ट वीडियो में बताया था बिटकोइन के चार्ट को एनलाईज करके आगे क्या होने की सबसे ज़्यादा पोसिबिलिटीज है सेम वैसे ही बिटकोइन के चार्ट पर शो हो रहा है फाइनली, डेथ क्रोष बिटकोइन के चार्ट पर बन चुका है और आप इसे इजिली देख सकते हैं और जैसे ही डेथ क्रोष बना, एक पैनिक सेलिंग हमें मार्किट में देखने को मिली जिसको बाहर से अच्छे से एब्जोब कर लिया है और हमें बाउस पैक्ट देखने को मिला है एक्जेक्टली हमारी सपोर्ट रेंज के लोवर लेवल से अब ये बिटकोइन ट्रेड कर रहा है दोस्तो 34,000 के उपर अब और जादा हम डेट क्रोज के उपर डिसकेशन नहीं करेंगे अब बात करेंगे इन फ्यूचर क्रिप्टो मार्किट किस दिशा में जा सकता है और 28 से 30,000 डोलर की जो सपोर्ट रेंज है उसको बिटकोइन ब्रेक करेगा या नहीं करेगा इसके लावा आपको आगे कैसे ट्रेट करना है मार्किट को इस बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं अगर आप हमारे चैनल पर न्यूँ हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो बिटकॉण के चार्ट को देखते हैं और एनलाईज करते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया था अपनी लाश्ट दो तिन वीडियो में यहां पर छोटे इन्वेस्टर मेरे और आपके जैसे उनके लिए एक ट्रैप बनाया जा रहा है इसके आपको बिल्कुल संबल कर ट्रेड करना है बिटकॉण में हमें बाउंस बैक देखने को मिला था पर फॉर्म हो चुका है और बिटकॉण अपनी सपोर्ट रेंज टक्र खाकर बाउंस बैक किया है फिर से आप लोग यह जिरूर माइंड में रखिए जितनी बार भी बिटकॉण अपनी पोर्ट लेवल को टच करेगा इसका चार्ट और ज्यादा वीक होता जाएगा और सप पर नेक्स को चनाता है दोस्तों सपोर्ट रेंज ब्रेक करने के बाद क्या होगा विटकॉण के चार्ट पर तो चलिए यह सोल्व करने की ट्राइग करते हैं आगे क्या होगा मार्केट में मैंने आपको अपनी लाश्ट वीडियो में बताय था विटकॉण पर जितनी बार तक कर next fall और हम next support level की बात करें तो वो exactly 50% fall पर ही है 18-20,000 डॉलर इसके साथ अब जो यह bounce back किया है दोस्तों क्या Bitcoin फिर से अब ट्रेंड में जाएगा तो इसके chances बहुत कम दिख रहे हैं जिस तरह से market में एक के बाद एक bad news निकल कर आ रही है short term scenario में Bitcoin के लिए बहुत मुश्किल है फिर से bullish trend का start होना अगर आप crypto में invest करना चाहते हैं तो अभी बिल्कुल right time है invest करने का market में अपनी capital का कुछ पैसा अभी invest कर सकते हैं और अगर market में एक और बड़ा dip आता है जैसा कि past में हमें देखने को मिला है तो बाकी बची हुई capital को आप उसी dip के लिए बचा कर रखें और एक बात का हमेशा ध्यान रखें कोई भी market को predict और time नहीं कर सकता है तो अपनी capital को अच् को मेरा यह analysis अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों जो कि crypto में invest करते हैं उनके साथ share करें अब बात करते हैं मार्केट में चल रही cryptocurrency से related news की सबसे अच्छी news जो market में इस time चल रही है दोस्तों cryptocurrency से लेकर वह दोस्तों अच्छीन होरोविच तो लॉंच 2.2 बिलियन डॉलर क्रिप्टो करेंसी फंड को है दोस्तों होरोविच होरोविच इस दा बिगज़ शेयर होल्ड कोईबेस ग्लोबल इंक दा लार्जेस यूस क्रिप्टो करेंसी एक्चेंज जैसे कि हमें पता है यूस की जो सबसे लार् स्ट फेस्बूक और गूगल को लेकर लोन் Go 6 और इत्यारी कर लिए अपने टोकन लांच करने की 6 ब्लक चैन पे बिल्ट किया जाएंगे ये बिए बहुत बड़ी न्योजेद दोस्तों क्योंकि टेसला फेस्बुक और गूगल्स तिनों ही बहुत बड़ी पंपनी आगर य तो यह भी क्रिप्टो कुरंसी के लिए एक बहुत ही पॉस्टिव न्यूज है दोस्तों थर्ड न्यूज की बात करें तो दोस्तों वह कोईनबेस की कोईनबेस एंटर जैपनीज मार्केट आफ्टर कंप्लेटिंग रिजिस्टेशन विद फैनेंशल वस्टोग तो दोस्तों कोईनबेस जैपनीज मार्केट में एंटर कर रहा है इस टाइम पर यह भी एक अच्छी न्यूज है कोईनबेस के लिए भी और क्रिप्टो करेंसी के लिए भी लास्ट बात करेंगे दोस्तों सीटी ग्रूप सीटी ग्रूप जैसे कि आप जानते हैं बहुत ही बड़ा ग्र पर नजर रखेगी तो यह थी दोस्तों तो यह थी दोस्तों मार्केट में चल रही क्रिप्टो क्रेंसी को लेकर इस टाइम की सबसे बड़ी नियूज अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए इसके लावा आपका कोई भी कव भूलें दोस्तो थैंक यू धन्यवाद